के साथ हमने आपसे बात करी थी, अगर आपको रूटीन याद हो तो रूटीन में आपने समझा था कि सबसे पहले आपको क्लेंस करना जरूरी है। तो क्लेंस के लिए हमने क्या किया, हमने अपने जो न्यू सेंसेशन का सोप है नाइसा का, उसका इस्तेमाल किया, या फिर हमने अपनी चॉइस अनुसार हमने ग्लिसरीन सोप का इस्तेमाल किया। अब बारी आती है, और ये जो सोप है ये मदद करते हैं हमारी शरीर की त्वचा को बहुत अच्छे से क्लीन करने में, साथ ही साथ एक्सफोलिएट करने में। अब बारी आती है अपने शरीर को मसाज देने के लिए या अपने शरीर को हाइड्रेट करने के लिए। तो ये जो हाइड्रेशन या मसाज का जो स्टेप है ये हमारा पूरा हो जाता है हमारे सियोना के bodylotion के साथ में। और जैसे कि आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि ये आपको डीप मॉइस्चराइजिंग bodylotion के रूप में मिल रहा है। यानी अगर हम इंग्रेडिएंट्स की बात करें, इसमें आपको मिलता है नारियल तेल, पंपकिन सीड यानी कद्दू के बीज का तेल आपको मिलता है, साथ ही आपको मिलता है vitamin B five, shea butter and olive oil यानी जैतून का तेल। जी हाँ, अब आप खुद सोच सकते हैं कि इतने प्यारे, इतने पौष्टिक भरे इंग्रेडिएंट का अगर इसमें इस्तेमाल किया गया है तो ये प्रोडक्ट आपके लिए बहुत ही खास और लाभकारी हो सकता है। इनफैक्ट अगर इसको यहाँ पर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इंटेंसिव केयर, और खास तौर से ये आपका विंटर सीजन में सबसे ज्यादा बिकने वाला प्रोडक्ट होना चाहिए और ये प्रोडक्ट आपका बहुत ज्यादा बिजनेस बढ़ा सकता है। अब जब हम बात करते हैं इनके इंग्रेडिएंट्स की, नारियल तेल ना कि सिर्फ ओनली आपकी त्वचा को हाइड्रेट करता है, लेकिन इसमें एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज भी होती हैं। एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टी का मतलब पहले मैं आपको बता दूं। एंटी इंफ्लेमेटरी का मतलब होता है कि हमारे चेहरे, हमारे चेहरे पे या शरीर पे, सॉरी, जब त्वचा पे बहुत ज्यादा खिंचाव हमें महसूस होता है तो एक प्रकार की जलन या फिर रैशेज हमारे शरीर में होते हैं ड्राइनेस के कारण। तो जो रैशेज या फिर ड्राइनेस जो होती है ना, उसको हम कहते हैं एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉब्लम होना। सो इन्फ्लेम का मतलब एक प्रकार की जलन, इंग्लिश में ये जो वर्ड है ना इन्फ्लेम या फ्लेम, इसको कहते हैं आग या जलन लगना, राइट। तो ये जो एंटी इंफ्लेमेटरी होता है मतलब नहीं, इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज आपको यहाँ से बिल्कुल रद्द हो जाती है जब आप इस bodylotion का इस्तेमाल करते हैं, राइट। तो आपके शरीर को ये बहुत ही काम कर देता है, ठंडक पहुंचाता है, सूद करता है। ठंडक इन द सेंस आपके शरीर पे जो भी जलन या जो भी रैशेस के कारण जो जलन हो रहा है उसको ये शांत कर देता है और आपके शरीर को बहुत ज्यादा सॉफ्ट, बहुत ज्यादा सपल बनाने में मदद करता है।
जब हम कद्दू के बीज की बात करते हैं या फिर पंपकिन सीड की जब हम बात करते हैं तो ये मदद करती है आपकी त्वचा में नई त्वचा का विकास होने में ये मदद करती है। मैं आपको बता दूं, बहुत बारी मैंने ये बहुत सारे सेशंस में बताया कि हर पंद्रह दिन में या बीस दिन में हमारी नई त्वचा तैयार होकर के बाहर आने की आ, कोशिश करती है। सो, कद्दू के बीज का तेल क्या करता है, उस त्वचा को वो बहुत हेल्दी और बहुत अच्छी कहते हैं ना प्रकार से बन करके बाहर निकल के आए, उसमें ये बहुत अच्छे से खास रूप में मदद करता है। विटामिन बी फाइव हमारी त्वचा की कोशिकाओं को सुधारने में मदद करता है, हमारी जो सेल्स हैं उनको अच्छा बरकरार करने में, हेल्दी बनाने में मदद करता है। जितना जो आप हमारा जो शरीर, आप अपना जो शरीर देख रहे हैं ये कोशिकाओं से बना होता है। जैसे एक बिल्डिंग को खड़ा करने के लिए हमें ईंटों की जरूरत पड़ती है ना, ठीक वैसे ही हमारे शरीर को बढ़ाने में सेल्स की मदद होती है, कोशिकाओं की मदद होती है। तो ये जितनी ज्यादा कोशिकाएं हमारे शरीर में अच्छी मात्रा में बरकरार रहेंगी उतना हमारा शरीर स्वस्थ रहेगा, स्ट्रांग रहेगा। तो ये विटामिन बी फाइव का लाभ है जो हमें मिलता है कोशिकाओं को सुधार करने में। इसी के साथ साथ जब हम शिया बटर की बात करते हैं, ये एकमात्र ऐसा इंग्रेडिएंट है जो बहुत गहराई से हमारे शरीर की त्वचा को बहुत ज्यादा नरिश करता है, सॉफ्ट बनाने में मदद करता है, नमी देने में मदद करता है। और जब हम ऑलिव ऑयल यानी जैतून के तेल की बात करते हैं तो इसमें आपको मिलता है प्रोटेक्शन, यानी वाकई में वा, वापस से ये आपके शरीर को एक कहते हैं ना सुरक्षा की रेखा बता बनाने में मदद करता है, या फिर कोई भी नुकसान अगर आपको शरीर से शरीर सूरज की किरणों से आपके शरीर में अगर हो गया है तो उस नुकसान को ये वापस से रिपेयर करने में मदद करता है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये जो फ्री रेडिकल्स जो सूरज के कारण आते हैं हमारे शरीर में, उन फ्री रेडिकल से ये लड़ता है और हमारी त्वचा को स्वस्थ और सुरक्षित बनाने में मदद करता है।